और अंदर के सामना जुदाब के उद्धिस को सुफ़ने मोने दिया। खुदि लाटी एक्ट्राशी को सांस्क्रित की दर्वा पड़ने के तारण यहां पर कुद्धिवा सज़ाव प्रेटेक आते रहे हैं। और विद्धि लिस्तित जान गए नीमीपातितिक ए Oreo स्विद्धित के सापना की है। वे मुद्धित अरहे से अने वाले परेटेक नंत नेकी जाए और लेष दिचति के घृणी को आगे बढ़े। और इसी में अभिसे जूर से आपको जानगाए देंगे श्रीमान हरीश भूमानी धन्यवाद। इस राजियन के सिंसावर श्रीमान भूहन जी श्रीमानी है। उन्हों ने वरिष्ट अध्यापक की माकरी से स्वेच्छा सीवान प्रित्ति लेकर अपनी पैत्विक भूहनी पर इस संग्रहाले का निमान करपाया। और मुख्य सयोगी उनकी पत्नी श्रीमती विम्लादी श्रीमानी इनके साथ कंदे से कंधा मिदा कर चली। इस सपने को साकार करने के लिए उन्होंने अपना सब कुछ निमचावर कर दिया। अठारा जून पंद्रासाउच्छे तर इस ली को हल्दी घाटी का घमासान विद्ध हुआ था। ये युद्ध केवल इर्क दिन का था जो मिवान के राजा, महराना प्रताब एवं मुगल अकबर की सेना के मद्ध हुआ था। इस युद्ध में अकबर स्वयम नहीं आये थे। उन्होंने आमेर जैकुर के राजा मान सिंग को अपना सेनापती बना कर भेजा था। हल्दी घाटी का युद्ध पांच किलोमेटर लंबे और दोसौ मीटर चौड़े चेत में हुआ। आप लोग सभी संड्रहाले में खड़े हैं। संड्रहाले से दोसम मीटर की दुरी पर चेतक की समाधी है जहां पर महारान प्ताप के स्वामी ठत गोड चेतक को दफनाया गया था। यहां से दो किलोमीटर की दुरी पर हल्दी घाटी तर्दा है। इस तर्वे की विशेश्चता है कि यहां की प्रकृतिक मिट्टीव पत्थरों का रंग हल्दी जैसे पीले रंग का है। इस तर्वे के चारों तरफ महराना प्रताप की भील आदिवासी सेना राणा कुझा के नित्रित्व में तैनाग थी। यह सेना तीर भाले पत्थर चलाने में कुशन थी। यहां से एक किलोमेटर की दूरी पर शाणी बाग है जिसमें मुगल सेना का पड़ा था। मुगल सेना 18 जून 1776 को प्रातह सूर्योदय के साथ बेवाण की राजणानी वोगुंदा की तरफ आगे बढ़ने लगी। तो उन पर महराना प्रताप की सेना उने आक्रमन किया और उनसे गुरिल लापत इसे विद्ध किया। ये आक्रमन अतना तेज था कि जिससे मुगल सेना में भगदर मच गई। महराना प्रताप की सेनाओं ने मुगल सेना को यहां से तीन किलोमेटर दूब पीछे संतल शेत्र में जहां भी खम्नोर गाओं हैं वहां तक खदेव दिया। इसी खम्नोर गाओं के पास बनास नदी के पास संतल मैदान में साथ घंडे का वहानत युद्ध हुआ। इस युद्ध में दोने पक्षों से कुल अठारा हजार सेनिक मारे गए। जब ये एक उतिसमात हुआ तो वहां पर मांसुमी परसाथ हुई। और वहां पर कटी हुई गाशे और फूम में पानी में मिलकर एक तलाई का रूप ले लिया। इतिहासकारों ने इस तलाई को रख तलाई का नाम लिया। इस विद्ध में गॉालियर का एक पूरा राजबरिवार जिसमें राजा रामशार तमर और उनके दों पुत्र थे शहीद हो गया। यहीं पर एक बगीचा बनाया हुआ है। और जो इस विद्ध में शहीद हुए थे उनके समारत इसी बाम में बने हुए है। इस लडाई की विस्तित जांगाई आपको एक फिल्म के त्वारा दी जाएगी। आप जब इसकाश में सब कुछ देख चुए हैंगे तब यह फिल्म आउनलाइन पर सांड शो शुरू होंगे। तब तक के यह धन्यवाद।